Hello everyone, welcome back to my channel. So friends, आज के वीडियो में जो होम रेमेडी मैं आप सभी के साथ शेयर करने जा रही हूँ, इस रेमेडी के इस्तेमाल से आप अपने हाथों के, पैरों के, बॉडी के किसी भी पार्ट के हेयर को ईजिली रिमूव कर सकते हैं। यदि आपके हेयर ग्रोथ बहुत ज़्यादा है, बाहर से वैक्सिंग कराने के बाद स्किन काली पड़ने लगती है, स्किन पर रैशेज़ भी हो जाते हैं और जल्दी ही आपकी हेयर ग्रोथ फिर से आने लगती है, तो आज का ये आजमाया हुआ नुस्खा है, आप इसे ट्राई कर लीजिएगा, ये आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देने वाला है।
सो
पूरी प्रोसेस को जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा एंड पसंद आने पर वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एंड चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए या फिर आज आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरीके की वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस होम रेमेडी को बनाने के लिए यहाँ मैंने लिया है क्लीन बाउल और उसमें फ्रेंड्स थोड़ा सा मैं ऐड कर दूंगी कोलगेट। तो यहाँ हम वाइट कोलगेट का इस्तेमाल करेंगे। फ्रेंड्स, कोलगेट में अल्कोहल हाइड्रोजन पेरोक्साइड पाया जाता है।
जो कि स्किन को क्लीन भी करता है एंड स्किन पर वाइटनिंग का काम करता है। साथ ही फ्रेंड्स, इसमें आधा चम्मच के करीब हम बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करेंगे। फ्रेंड्स, इस बहुत से लोग बोलते हैं कि कोलगेट से hair remove नहीं होता है, लेकिन इस तरीके से आप इस रेमेडी को बनाएंगे तो आपका hair remove होगा। तो यहाँ आधा नींबू का जो रस है वो उसमें सारा मैं ऐड कर दूंगी। फ्रेंड्स, एक्चुअली में क्या होता है कि जब Colgate and baking soda and lemon जब आपस में मिक्स होता है तो ये हमारी स्किन को ड्राई करता है। ड्राइनेस के कारण जो हमारी स्किन के जो हेयर होते हैं वो ईजिली रिमूव होने लगते हैं, उनकी रूट्स वीक होने लगती है। साथ ही लेमन के इस्तेमाल से वैक्सिंग के दौरान यदि स्किन काली पड़ने लगती है तो स्किन पर वाइटनिंग का काम करता है, स्किन को डीपली क्लीन करता है। तो इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देखेंगे काफी क्रीमी सी ये होम रेमेडी बनके रेडी होगी। फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूंगी कि बेकिंग सोडा में अल्काइन सब्सटेंस होता है, पीएच लेवल नाइन के साथ होता है, जो कि स्किन की इरिटेशन, हेयर ब्रेकेज के लिए बहुत अच्छा होता है। ये रेमेडी उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है जो बाहर की वैक्सिंग कराना नहीं चाहते हैं और hair remove करना चाहते हैं, क्योंकि वो अपनी हेयर ग्रोथ से बहुत ज़्यादा परेशान है।
है।
सो फ्रेंड्स, होम रेमेडी बन के रेडी हो गई है।
है।
इसे कैसे यूज़ करना है कि हेयर ग्रोथ से हमें छुटकारा मिले और हेयर ग्रोथ स्लो डाउन भी हो जाए, तो उसके लिए फ्रेंड्स यहाँ मैं आज अपने हस्बैंड के जो पैर है उनके हेयर आपको थोड़े से रिमूव करके दिखाने वाली हूँ। सो फ्रेंड्स, जब आप अपने बॉडी का किसी भी पार्ट का hair remove करेंगे तो सबसे पहले आप अपनी स्किन को अच्छे से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के लिए यहाँ फ्रेंड्स सबसे पहला जो मेथड है उसे ये है कि आपको पहले गुनगुना पानी लेना है, उसमें चुटकी भर नमक जो होता है सॉल्ट उसको ऐड कर देना है, मिक्स कर लेना है। उसके बाद आप किसी भी कॉटन या फिर कोई भी हैंकी डिप करके उस जगह को अच्छे से साफ कर लेंगे जहाँ का आपको hair remove करना है।
सो फ्रेंड्स,
फ्रेंड्स, नमक हमारी स्किन को बैक्टीरिया फ्री बनाता है,
और स्किन पर से जितनी भी मैल गंदगी होता है उसे साफ करता है डीपली। सो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने एक वाइप ली है, उसे नमक के पानी में डिप किया है, निचोड़ लिया। उसके बाद जिस जगह के हमें hair remove करने हैं उस जगह को हम अच्छे से साफ कर लेंगे।
ठीक है फ्रेंड्स, बिल्कुल try and tested home remedy है। आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा पूरे रिजल्ट जानने के लिए। बीच में वीडियो स्किप कर देते हैं, आप पूरी प्रोसेस जान नहीं पाते हैं, फिर आप कहते हैं कि रिजल्ट नहीं
सो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सो फ्रेंड्स, एक थिक लेयर पे आप अपने हेयर्स के ऊपर इस रेमेडी को अप्लाई कर लेंगे, यानी कि बॉडी किसी भी पार्ट के हेयर को रिमूव करना चाहते हैं तो वहाँ इसे आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपकी सेंसिटिव स्किन है तो आप पहले एक छोटा सा पैच टेस्ट कर लेंगे इसे यूज़ करने से पहले। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक थिक लेयर में आप इसे अपनी स्किन पर अप्लाई कर लेंगे। या मैं आपको थोड़ा सा पैच टेस्ट करके ही दिखा रही हूँ कि किस तरीके से ये रेमेडी आपकी स्किन पर काम करने वाली है। तो यहाँ पर स्किन पर इस रेमेडी को मैंने अच्छे से लगा लिया है। आप इस रेमेडी से पूरे पैर के बाल साफ करना चाहते हैं तो उस हिसाब से इसकी क्वांटिटी सेट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस रेमेडी को लगने के बाद आप पाँच से सात मिनट के लिए स्किन पर ऐसे ही लगा रहने देंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आप इसे रिमूव करेंगे। रिमूव करने के लिए आप डायरेक्ट वॉश इसे बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आपको क्या करना है, कोई भी कॉटन या फिर कोई भी हैंकी, रुमाल या फिर वाइप आपको ड्राई लेनी है।
उसके
आपको स्किन टाइट करके अपवर्ड डायरेक्शन में कॉटन की हेल्प से, देखिए आप जैसे वीडियो में देख पा रहे हैं, रब करते हुए इस रेमेडी को जब आप रिमूव करेंगे तो आप देखेंगे कि जो हेयर है स्किन पर से निकल के कॉटन में आ चुके हैं। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा प्रेशर लगाते हुए इस क्रीम को जब रिमूव करेंगे तो आप देखेंगे जो हेयर है वो सारे आपके इजीली रिमूव हो जाएंगे, एकदम झड़ने से लगेंगे।
तो
यहाँ हेयर ग्रोथ बहुत ज़्यादा है तो इसलिए मुझे थोड़े से hair remove करने में प्रॉब्लम हुई, एक बारी में हेयर सारे रिमूव नहीं हुए, तो आप इसे एक से दो बार भी ट्राई कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप इस रेमेडी को बनाएंगे, ट्राई करेंगे तो डेफिनेटली आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं।
तो
फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मैंने hair remove किया। सो यहाँ ज़्यादा बाल हैं इस वजह से मैंने एक वाइप ली है और उसके से हेल्प से और अच्छे से स्किन को प्रेशर के साथ क्लीन करूंगी तो जो बचे कुछ बाल हैं वो भी ईजिली रिमूव हो जाएंगे, जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। तो सेम मेथड आपको अपनाना है, सेम मेथड से इस रेमेडी को बनाएंगे तो आपको रिजल्ट मिलेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप स्किन पे से प्रेशर के साथ hair remove कर लेंगे। तो इस रेमेडी के बाद फ्रेंड्स आप फील करेंगे आपकी स्किन हल्की हल्की ड्राई होने लगेगी, क्योंकि इसमें हमने कोलगेट का इस्तेमाल किया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऐसे में आप स्किन को अच्छे से वॉश कर लेंगे पहले, जहाँ पे भी आपने hair remove किया, उसके बाद स्किन को मॉइस्चराइज कर लेंगे। यदि आपकी स्किन सेंसिटिव है और किसी तरीके की इरिटेशन वगैरह आपको हो रही है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप अपनी स्किन को अच्छे से वॉश करेंगे इस रेमेडी को अप्लाई करने के बाद। तो यहाँ नॉर्मल पानी से मैंने पैर को पहले अच्छे से धो दिया। उसके बाद फ्रेंड्स ये टॉवल की तरफ हेल्प से मैं इसे अच्छे से पोंछ लूँगी। पोंछने के बाद फ्रेंड्स यदि आपकी सेंसिटिव स्किन है तो ये वाला स्टेप आप जरूर कीजिएगा। आपको लेना है फिटकरी, जो कि हम सभी के घर में ईजिली मिल ही जाती है और मार्केट में भी बहुत आसानी से मिल जाती है, बहुत सस्ती सी और काम की चीज़ है ये। आपको हल्का सा गीला करना है फिटकरी को और जहाँ का हेयर आपने रिमूव किया है उस जगह पर आप अच्छे से रब कर देंगे। तो इससे क्या होगा, सेंसिटिव स्किन है, रेड हो जाती है तो आप इस तरीके से करेंगे तो आपकी स्किन की जितनी भी लालपन है वो सब खत्म हो जाएगा, स्किन पर किसी भी तरीके की इरिटेशन नहीं होने वाली है। क्योंकि फ्रेंड्स कई बार हम ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल कर लेते हैं जिनसे हमें थोड़ी बहुत इरिटेशन हो जाती है कई बार, लेकिन इस तरीके से फिटकरी आप करेंगे तो आपको किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ट्राई एंड टेस्टेड रेमेडी है फ्रेंड्स, आप इसे वीडियो देखते ही जरूर ट्राई करिएगा अपने अनचाहे बालों से छुटकारा पाने के लिए। तो मुझे तो ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगी। टीनेजर्स के लिए तो एकदम बेस्ट है जो पार्लर नहीं जा पाते हैं और अपने अनचाहे बालों से छुटकारा पाना चाहते हैं। तो इंस्टेंट रिजल्ट देने वाली है होम रेमेडी, सो आप भी इसे जरूर ट्राई करिएगा। सो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ आज की ये होम रेमेडी आपको सभी को पसंद आई होगी। सो वीडियो देखते ही आप भी इसे जरूर ट्राई करिएगा। एंड वीडियो को यहाँ तक देखा है, वीडियो को कोई भी पार्ट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे और मोटिवेट करता है कि मैं आप सभी के साथ और अच्छी अच्छी होम रेमेडी शेयर कर सकूँ। एंड चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो फ्रेंड्स आप सभी से रिक्वेस्ट है चैनल को विद बेल आइकन सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरीके की और रेमेडीज़ देखने के लिए। सो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखिए, खुश रहिए। Thank you for watching, bye bye.